करोना के बढ़ते मामलों के चलते जिला कांगडा में लगाएगे वीकेंड लॉकडाउन का व्यापक असर नजरा रहा है। प्रशाशन द्वारा जारी आदेशों की अनुपालना को सुनिश्चित किया जा रहा है। हालांकि लॉकडाउन के दौरान परिवहन सेवाएं जारी रही लेकिन बसों में इका दुका सवारी यहीं देखने को मिली। प्रशाशन के आदेशों को मानते हुए लोग घरों में ही रहे और आवश्यकारे होने पर ही घरों से बाहर निकले। जिला में विविन हिस्सों में कुल मिलाकर वीकेंड को लेकर लोग काफी जागरुक नजर आए। शापुर क्षेतर में वीकेंड के दौरान अवश्यवस्तों की जो दुकाने खुली थी केवल उने ही छूट प्राब थी वहीं आवश्यक कारे हैं तो आने जाने वालों को अनुमती दी जा रही है। वीकेंड को लेकर शापुर में दुकानदारों से बैठक की गई और दुकानदारों ने अपनी दुकाने बंद रखी। वीकेंड लॉकडाउन को लेकर विविन्टी में भी बनाई गई हैं जो पूरे शापुर क्षेतर में गश्ट करती नजर आई। उलंगना का कोई मामल सामने नहीं आया और लोगों ने भी प्रशाशन का खूब सहियो किया है। शापुर क्षेतर में अब तक डेड़ सो लोगों के चलान बिना मास्क के किये गए हैं। इसके अलावा जो भी कोविड नियमों के अविल ना करता पाया जा रहा है उसके खिलाफ भी कारवाई अम पुलिश की गाड़ियां है या अमर्जेंसी में कोई जा रहा है उसको दौलाव किया जा रहा है। अदरवाईज दो दिन पूरण लौकरम था इसमें हमने शापुरक शेतर के सारे जो दुकानदार हैं उनसे भी मिटिंग की और सभी दुकाने जो है बंद हैं चिक्षन संस कर रहा है लोगों को समझाया जा रहा है लोगों का भी इसमें सहयोग मिल रहा है फिर भी कुछ लोग ऐसे हैं कि घर से निकल लेते हैं तो उन लोगों को समझाब जाकर बापिस बेजा जा रहा है और लोगों को ये भी बताया जा रहा है कि जरूरी काम से ही बार निकले ऐस इसको बड़ी गंभेरता से हम सब को लेना पड़ेगा और अपनी अपनी जिम्मबारी को निवाना पड़ेगा। मासके हमने बहुत सारे चलान किये हैं मैक्सिमम मेरे ख्याल से अभी तक लगवक चलान हमने कर लिये हैं दूसरे जो दूसरा लॉक्डाउन लगा और रेगुलर हम चेक कर रहे हैं जो भी आदमी इस तरह का वाइलेशन करता हूँ अपाया जा रहा है उसके खिलाब कारवाई क कर रहे हैं मैं सभी शापूर के निवासियों से एकी निवेदन करना चाहता हूँ कि बिना मतलब के बाहर ना गोमें और दो दिन का जो पुरुन लॉक्डाउन सरकार द्वारा लगाया गया है उसकी पालना करें ताकि हम इस कुरोना मावारी से थोड़ सा निजात पा सकें और इससे हम बचाव कर सकें